अगस्ता वेस्टलेंड हेलिकॉप्टर में मनी लॉंडरिंग से समझधित मामले में गवाह बन गए राजिव सेक्सेना को मेडिकल आधार पर विदेश यात्रा की अनुमती देने के खिलाफ एडी की याचिका पर सुप्रिम कोट आज सुनवाई करेगा आज से लखनो के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर वासेवल एप्रेन का काम सुरू किया जा रहा है जिसकारण आज से 12 जुलाई तक लखनो से नई दिली के वीच चलने वाली 33 ट्रेनों को निरस्ट कर दिया गया है इस वजह से इस रूट के यात्रियों को प्रेसानियों का साम ना करना पड़ सकता है खबर है कि सर्मंत्राले अगले सप्ताह वेतन सहिता विधयक को केविनेट के समक्ष मंजूरी देने के लिए रख सकता है इस सम्मंध में बताया जा रहा है कि केविनेट के मंजूरी के बाद इसी सत्र में इस विधयक को संसद में भी पेस करा कर पार जिसके तहत राज्य सरकार नौजवानों को गन्ने के जूस के कारोवार से जोडने जा रही है। विदेश मंत्री स्जे संकर आज मंगलवार को राज्य सभा सीट के लिए गुजरात के गांधी नगर से नामांकन भरेंगे। एहमद अलबन्ना ने सोमबार को भारत को भरोसा दिलाते हुए यह बातें कही। गुजरात में राज्य सभा की दो सीटों के लिए अलग-अलग चुनाव कराने के खिलाफ कॉंग्रेस की याचिका पर सुप्रिम कोट आज मंगलवार को सुनवाई करेगा। आपको बता दें कि इस संबन्ध में जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस बी आर गवई की अवकास कालिन पीठ इस मामले की सुनवाई करेगी। रेलवे एस्टेशनों पर फ्री वाईफाय लगाने के बाद अब रेलवे की नई योजना है कि ट्रेनों के भीतर भी यात्रियों को फ्री वाईफाय सुविधा दी जाए ताकि बिना किसी व्यावधान के यात्री अपने कम्प्यूटर और मॉबाईल पर वीडियो और फिल आपको बता दें कि दोनों ही टीमों के बीच आज मैच लंदन के लौड्स मैदान में खेला जाएगा दुनिया में भारत की बरती ताकत और परभाव के मुताविक ब्रिटेन अपनी रन्नीतियों में बदलाव करने में उसफल रहा है आपको बता दें कि यह चौकाने वाला तथ्य सोमबार को व्रिटिस संसदिये जाच रिपोर्ट में सामने आये हैं मानव संसाधन विकास मंत्री रमेज पोखरियाल निसंक ने कहा है कि संस्कृत संस्थानों को सुद्रिर बनाने के लिए उनका मंत्राले जल्द ही रिक्त परे अध्यापकों के पदों पर भरतियां करेगा आपको बता दें कि लोकसभा में सौमबार को प्रस्मकाल के दोरान विश्य विद्यालेओं में संस्कृत अध्यापकों के रिक्त पदों से सम्मन्धित सबाल के जबाब में निसंक ने यह वातें कही कॉंग्रेसी महासचि प्रियंका गांधिवाडरा ने यूपी में बड़ा फेर वदल करते हुए वहां के सभी जिला कमेटियों को भंग कर दिया है यानि सभी जिला ध्यक्ष सहर अध्यक्ष और सभी पदादिकारियों को उनके पद से हटा दिया गया है वहीं यूपी की जिन विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने है वहां पर अभी से दो नेताओं की कमेटि बना कर उनको काम पर लगा दिया गया है सुप्रिम कोट ने मेडिकल और डेंटल एडमिशन में मराथा आरक्षन लागु करने के मराथा सरकार के फैसले में दखल देने से इनकार कर दिया है आपको बता दें कि इससे पहले हाई कोट ने भी 16 परतिसत मराठा आरक्षन देने के सरकार के फैसले में दखल देने से इंकार कर दिया था देश की रक्षा तैयारियों को लेकर रक्षा मंतरी राजनाज सिंग ने बरावयान देते हुए कहा कि देश की रक्षा तयारियों के साथ कोई समझोता नहीं किया जाएगा इस दोरान उन्होंने रक्षा छेतर में आवंटित भजट के पूरा उपयोग ना होने के आरोप का भी खंडन किया लोग सभाचुनाओं में हार के बाद कॉंग्रिस अधक्षपद को लेकर चल रहे वहस के बीच राहुल गांधी एक्षन में आ गए हैं जिसके तहट अगामी 26 और 27 जून को राहुल गांधी तीन राजियों के विधान सभाचुनाओं के पंदे नजर बैठक करेंगे आपको बता दें कि 26 जून को राहुल गांधी महराश्ट के नेताओं के साथ और 27 जून को हर्याना और दिल्ली के नेताओं के साथ बैठक करने जा रहे हैं इंकम टक्स विभाग ने चालू वितवर्स में 64,700 करोर रुपे के रिफंड किया है वहीं 2018-19 वितवर्स में 1.61 करोर रुपे से ज्यादा अमाउंट रिलीज किया गया आपको बता दें कि यह जानकारी सोमबार को वितमंत्री निर्मला सितारमन द्वारा दी गई है खबर है कि मोदी सरकार इस बजट सत्र में काले धन पर रिपोर्ट पेस कर सकती है इस संबंद में बताय जा रहा है कि वितमामलों की अस्थाई समीती ने इस बारे में अंतिर्म रिपोर्ट तयार कर ली है हिमाचल परदेश में मौसम विभाग ने 24 और 25 जून को राज्य में मौसम के करवट लेने के अनुमान जताय है जिसका सर परदेश के मध्य परवती और मैदानी छेतरों में देखने को मिलेगा जहां सौमबार को सिमला समेत कई जिलों में जहमा जहम बारिस हुई और लोगों को गर्मी से राहत मिली है मध्य परदेश के सिम कमलनाथ ने सौमबार को जहववा में स्कूल चले हम अभियान की सुरुवात की इसके साथ ही सिम ने बच्चों के विकास में मोबाईल और इंटरनेट गतिविदियों को सबसे बड़ी वाधा बताया बॉंबई हाइकोट ने महराष्ट के फर्नवी सरकार के मंतरी राधा कृष्ण विखे पार्टिल जैदत छीर सागर और अभिनास महतेकर को नोटिस भेजा है आपको बता दें कि इन तीनों ने ही हाल ही में महराष्ट में मंतरी पद की सपत ली है और बीखे पार्टिल कॉंग्रेस छोर कर बीजेपी में सामिल हुए थे राज़्थान के प्रियटन मंतरी सिवेंद्र सिंग ने भरतपूर में रविवार को एक कारेकरम के दौरान भाजपा पर निसाना साहते हुए कहा कि लोग सभाचुनों में विपक्ष ने लोगों को गुमराह करके जूट फैलाया था लेकिन राज्य सरकार एलक्षन मैनिफेस्टों में किये गए अपने हर वादे को निभाएगी पश्चिम मंगाल विधान सभा के वाहर परदर्सन कर रहे सरकारी सिक्षकों को सोमबार को पुलिस ने हिरासत में ले लिया आपको बता दें कि ये सिक्षक अपनी सेलरी रिवाइज करने की मांग कर रहे थे हिमाचल परदेश के सरकारी मेडिकल कॉलेजों में आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों के लिए सीटें आरक्षित करने का राष्ता साफ हो गया है दरसल मेडिकल कॉंसिल आफ इंडिया के वोड आफ गवर्नेंस ने परदेश के 6 सरकारी मेडिकल कॉलेजों में MBBS की 120 सीटों का इजाफा कर दिया है उडिसा पुलिस ने BJD के नवनिर्वाचित विधायक सरोज कुमार मेहर को सौमवार को गिरफतार कर लिया उन पर आरोप है कि उन्होंने एक आदिवासी समुदाय के कनिष्ट अभियनता को सरेयाम उठक वेठक करने के लिए कथित तोर पर मजबूर किया था अगर आप भी दिल्ली मेट्रो में यात्रा करते हैं तो यह ख़वर आपके लिए है दरसल दिल्ली मेट्रो की वाइलेट लाइन पर सोमबार से एक साइड के ट्रेक की मरोमत होने के चलते एक हपते तक मेट्रो फ्रिक्वेंसी पर असर परेगा इस सम्बन्ध में DMRC से मिली जानकारवी के अनुसार कस्मीरी गेट मेट्रो स्टेशन की एक रिवर्सल साइड पर ट्रेक मरमत के काम चल रहे हैं जिस कारण एक हपते तक ट्रेन की आवाजाही पर असर होगा UP के मैनपूरी से हमारे समवाता सत्यंद्र कुमार बता रहे हैं कि मैनपूरी के किस्नी से विधायक वर्जेस कठेरिया ने आरोप लगाते हुए मीडिया को बताया कि डगगा मार बसों को रोक पाने में परसासन नाकाम रही है UP के पीली भीत से हमारे समवाता अवद सक्सेना बता रहे हैं कि पीली भीत के कस्वा वर्खेरा के कर्मचारियों ने पौधार ओपन कारकरम का आयोजन किया जिसमें लगभग 200 पौधे लगाएगे इस मौके पर नगर पंचायत सवहासद राधे स्याम चेर्मेन पुत्र अकील एहमद अंसारी लेखाकार नफीस एहमद अधिसासी अधिकारी आरके चोवे एवं कर्मचारी गन मौझूद रहे कि दोनों मुलकों में अमन होना चाहिए उत्तर परदेश के पीली भीत में 23 जून को पंडित स्यामा परसाद मुखर जी को याद करते हुए भारतिय जन्ता पार्टी कारियाले में उन्हें सर्धांजली दी गई इस मौके पर उनके गौरव साली च्छन को याद करते हुए परतिमा पर पुस परपित कर उन्हें सर्धांजली दी कश्मीर को भारत को अभिन अंग बनाने में इतना इनका योगदान रहा इसी कारण आज कश्मीर भारत का अभिन अंग के रूप में सोलने में अक्षरों में याद करेगा और हम लोग उनसे बराबर प्रेड़ना लेते रहें तो यह थी इस सुबह के कुछ ताजातरीम खबरें और यह खबरें आपको कैसे लगें आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं अगर अच्छा लगा हो ज्यादा ज्यादा लाइक क करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब बटन के साथ में जो नटिव खिसन बेल है घंटी है उसे भी दवा दें ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप रह सके अब देख